नमस्कार प्यारे बच्चों, नमस्कार मेरे मित्रों। आज हम बात करेंगे अध्याय तीन, योग एवं जीवन शैली के भाग एक, योगासनों द्वारा रोगों से बचाव के उपाय, मोटापे के लिए आसन, उसके लाभ तथा सावधानियाँ। इस अध्याय को हम तीन भागों में बांट रहे हैं, तीन वीडियोस बनाएँगे। पहले योगासन द्वारा रोगों के बचाव और मोटापा, तत्पश्चात मधुमेह और उच्च रक्तचाप, तत्पश्चात अस्थमा और पीठ दर्द। सबसे पहले हम बात करते हैं आसन के बारे में। आसन शरीर की वह मुद्रा है जो मूल रूप से ध्यान में बैठने के लिए प्रयोग की जाती थी या करी जाती है। बाद में हर योग तथा आधुनिक योग के विभिन्न आसनों में खड़े आसन, खड़े होकर जो किए जाते हैं, बैठकर जो किए जाते हैं पद्मासन, लेटकर जो किए जाते हैं शवासन, उल्टे होकर जो किए जाते हैं शीर्षासन, संतुलन बनाने वाले कुक्कुटासन, आगे की ओर झुकने वाले पश्चिमोत्तानासन, पीछे की ओर झुकने वाले धनुरासन को आपस में जोड़ती है। पतंजलि के अनुसार स्थिर सुखमासनम। पतंजलि योग सूत्र कहता है कि आसन एक स्थिर एवं सुखदायक स्थिति है, यानी कोई भी आसन जब हम करते हैं तो हमारी स्थिति हमेशा सुखदायक होनी चाहिए। रोग निवारक के रूप में अध्ययनों से पता चलता है कि आसन से लचीलापन, शक्ति, स्वयं के संतुलन में सुधार होता है, तनाव कम होता है और विशेष रूप से अस्थमा, मधुमेह, मोटापा, उच्च रक्तचाप, पीठ दर्द जैसी कुछ बीमारियों में कम करने में मदद मिलती है। आसनों के नियमित अभ्यास से मानसिक स्पष्टता तथा शांति पैदा होती है, शरीर में जागरूकता बढ़ती है, तनाव से छुटकारा मिलता है। अगर हम ये कहें कि जब भी कोई व्यक्ति आसन करने हेतु अपनी चटाई को बिछाता है तो यह पक्का है कि वो विभिन्न मुद्राओं द्वारा अपने शरीर को घुमाता है और वह अनगणित स्वास्थ्य लाभों को प्राप्त करना शुरू कर देता है। तो सबसे पहला जो हमारा बिंदु है वह है रोगों से बचाव में आसन के लाभ। आसनों के क्या लाभ हो सकते हैं, ये क्वेश्चन भी आता है, प्रश्न भी आता है सीबीएसई में। तो सबसे पहले शरीर क्रियात्मक लाभ के बारे में बात करेंगे, फिर मनोवैज्ञानिक और जैव रासायनिक। शरीर क्रियात्मक में रक्त दबाव कम होता है, मस्कुलोस्केलेटल लचीलापन आता है, जोड़ों की संयुक्त दर बढ़ जाती है, हमारी तंत्रिका तंत्र में संतुलन आता है, पल्स रेट घट जाती है, हृदय की कार्यक्षमता बढ़ जाती है, गैस्ट्रो इंटेस्टाइन गैस्ट्रो इंटेस्टाइन फंक्शन कार्य करता है, अंतःस्रावी ग्रंथियों का सामान्यकरण होता है, उत्सर्जन में मददगार होता है, आँख और हाथों में समन्वय प्राप्त होता है, निपुणता कौशल में सुधार होता है, प्रतिक्रिया समय का बेहतर हो जाता है, ऊर्जा के स्तर में वृद्धि होती है। और अगर हम मनोवैज्ञानिक लाभ देखें तो मूड में सुधार होता है, आत्मस्वीकृति मिलती है, आत्मबोध बढ़ता है, सामाजिक समायोजन होता है, चिंता अवसाद कम होती है, एकाग्रता में सुधार होता है, याददाश्त में सुधार होता है, ध्यान में सुधार होता है, सीखने में दक्षता पैदा होती है। जैव रासायनिक जो हमारे शरीर के अंदर अवयव हैं उनके अंदर जो परिवर्तन होते हैं, सफ़ेद रक्त कणिकाओं या कोशिकाओं की संख्या सोडियम में कम, कमी आती है, ट्राइग्लिसराइड कम हो जाता है, एचडीएल अच्छा कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है, वीएलडीएल कोलेस्ट्रॉल घटता है, एलडीएल एलडीएल जो खराब खराब कोलेस्ट्रॉल कहलाता है वो भी घटता है, हीमोग्लोबिन में वृद्धि होती है, थायरॉक्सिन बढ़ता है। ये हमारे अनेक लाभ हैं जो हमें आसन, आसनों के करने से मिलते हैं। अब जीवन सम, जीवन संबंधी, जीवन शैली संबंधित रोगों से बचाव के लिए आसन की महत्वपूर्ण भूमिका है। ये प्रश्न भी आता है पाँच नंबर में, तो इसमें अगर पाँच नंबर का प्रश्न आता है तो पाँच पॉइंट हम क्या देते हैं कि वजन को नियंत्रित करता है, अंतःस्रावी ग्रंथियों की सामान्य प्रक्रिया होती है। यह जब आप पढ़ेंगे तो आपको ये समझ में आने लगेगा। श्वसन क्षमता में वृद्धि होती है, नियमित रूप से रक्त संचार हमारे शरीर का ठीक होता है, हमारा मेरुदंड सदैव सीधा रहता है। हम यहाँ बात करेंगे अब मोटापा या स्थूलता, जो हमारे सिलेबस में है कि मोटापा है क्या और मोटापा क्यों हमारे हमारे आज के जीवन में परेशानी पैदा कर रहा है। मोटापा विश्व की समस्या बन चुका है। वयस्कों के साथ साथ बच्चे भी मोटापे से ग्रस्त हो रहे हैं। यही दशा है कि शरीर में वसा की मात्रा बहुत अधिक हो गई, जिस एलडीएल की हम बात कर रहे थे, ये हम जो पिज़्ज़ा बर्गर हमारे जो खाने में अनियमितता हो रही है उसके कारण वसा की मात्रा ज़्यादा होने से धीरे धीरे मोटापा बढ़ रहा है। निष्क्रिय जीवन शैली हो गई है। अगर एक व्यक्ति का भार सत्तर किलो है और उस सत्तर किलो का चौदह किलो का भार अगर उसका ज़्यादा है, सामान्य भार सत्तर है माना, तो वह मोटापा कहलाएगा। एक व्यक्ति का आदर्श भार से अगर बीस प्रतिशत ज़्यादा है तो वह मोटापा कहलाता है। मोटापे के दो मुख्य कारण हमारे खान पान की गलत आदतें और पाचन प्रणाली का बिगड़ना होता है। हमें बार बार दवाइयाँ खाना, वैज्ञानिक, मनोवैज्ञानिक घटक, सामाजिक मुद्दे, हमारे हार्मोन में बदलाव, गर्भाधारण हो जाना, कार्बोहाइड्रेट का अत्यधिक मात्रा में खाना, ये सब मोटापे के कारण हो सकते हैं। मोटापे के अनेक स्वास्थ्य जोखिमों के कारण हमें इसे हमने बीमारी का दर्जा दिया है। मोटापे के कारण व्यक्ति मधुमेह, अतिरिक्त दबाव, कैंसर, गठिया आदि रोगों का शिकार हो जाता है। मोटापे के अनेक कारण हैं, जैसे अत्यधिक भोजन करना, परिश्रम रहित जीवन, थायराइड, वंशानुक्रम इत्यादि। तो हम यहाँ पर बात करेंगे इन चार आसनों की, जो हस्तोत्तानासन, त्रिकोणासन, अर्धमत्स्येंद्रासन और वज्रासन। आपके सिलेबस में पच्चीस आसन हैं जो अलग अलग बीमारियों के लिए आपके सिलेबस में दिए गए हैं, लेकिन अगर हम उनको कुल मिला के देखते हैं तो पंद्रह हैं, क्योंकि अर्धमत्स्येंद्रासन आपको यहाँ पर भी दिख रहा है, अर्धमत्स्येंद्रासन आपको डायबिटीज़ के लिए भी दिखेगा, अर्धमत्स्येंद्र आसन आपको तीसरी बीमारी के लिए भी दिखेगा। तो हम केवल उन्हीं आसनों के बारे में बात करेंगे, रिपीट नहीं करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं वज्रासन के बारे में। वज्रासन के पहले हम लाभ की बात कर लेते हैं और फिर फिर उसके पश्चात हम बात करते हैं कि इसको कैसे करेंगे। तो वज्रासन को करने का तरीका हम बात करते हैं।
तो वज्रासन अपने आसन पर बैठ जाएँ। दोनों पाँव को एक एक करके मोड़ते हुए नितंब के नीचे ले आएँ। दोनों एड़ियों के मध्य बैठें। ध्यान रहे कि अंगूठा अंगूठे के ऊपर चढ़ाना हो, अंगूठा केवल स्पर्श करता हो। रीढ़ गर्दन एकदम सीधी रहेगी, दोनों हाथ घुटनों के ऊपर रहेंगे, आँखें कोमलता से बंद रहेंगी। हर आसन में आँखें कोमलता से बंद रहती हैं, ये हमें ध्यान देने ध्यान देने लायक बात है। घुटने आगे से मिले रहेंगे, ये वज्रासन की स्थिति है। इसी स्थिति में बैठे रहें। वज्रासन पिंडलियों पर, जंघाओं पर दबाव होने के कारण पैर की नसों में गर्मी पैदा करता है, जिससे पेडू भाग के अंग सक्रिय हो जाते हैं, पाचन क्रिया सुदृढ़ बनती है, घुटने, जांघ आदि का खिंचाव होने के कारण अंग स्वस्थ बन जाते हैं। कमर एवं गर्दन सीधी रखने से हमारा सभी अंगों में विश्राम मिलता है। अधिक चलने में साइकिल चलाने के कारण थकान मिट जाती है। सबसे बड़ी बात है कि वज्रासन केवल एक, एक ऐसा आसन है जो खाने के बाद किया जाता है। ये हमारे मेटाबॉलिज्म को बढ़ाता है, रक्त के संचार को ठीक करता है, श्वेत सिरा का रोग इससे ठीक होता है। हर आसन को करते समय आपको ध्यान अपने शरीर के साथ लगा के रखना है। वज्रासन को करते समय भी यह मणिपुर चक्र कहा गया है, या आप ये कर सकते हैं कि नाभि के नीचे वाले क्षेत्र में आप वज्रासन करते समय ध्यान देंगे। अब हम बात करते हैं त्रिकोणासन की। त्रिकोणासन से शरीर हल्का बनता है, रीढ़ व उसके आसपास की मांसपेशियां सबल होती हैं, शरीर पुष्ट बन जाता है। पुरुषों के अतिरिक्त महिलाओं के लिए भी यह आसन विशेष रूप से उपयोगी है। महिलाएँ भी इस आसन को कर सकती हैं। पेडू में स्थित सभी अंग सक्रिय होते हैं, शरीर का टेढ़ापन दूर होता है, जिगर, गुर्दे, पेनक्रियाज और बड़ी आंतें इससे प्रभावित होते हैं। फेफड़ों में अधिक देर तक वायु रोकने की क्षमता बढ़ जाती है। तो देखते हैं हम, सबसे पहले हम दाहिना हाथ श्वास भरते हुए दाहिने हाथ को ले जाएँगे आकाश की ओर, ताड़ेंगे ऊपर से ऊपर, नीचे से नीचे, ऊपर वाले हाथ को ऊपर, नीचे वाले हाथ को नीचे। श्वास छोड़ते हुए दाहिने हाथ को ले जाएँगे बाईं ओर। यह है त्रिकोणासन की सही स्थिति। पंजे अंदर की ओर रहेंगे, वहाँ पर कुछ क्षण रुकना है। यहीं से श्वास भरते हुए आ जाएँगे मध्य में। आपको ये आसन लंबा करना है। यहाँ पर हम इस केवल स्थिति दिखाने के लिए इसको जल्दी कर रहे हैं। श्वास छोड़ते हुए अब इसी आसन को करेंगे हम बाईं ओर से। बाईं ओर से श्वास भरते हुए ले जाएँगे आकाश की ओर, तानेंगे ऊपर से ऊपर, ताड़ेंगे नीचे वाला हाथ नीचे, खींचिए बिल्कुल। श्वास छोड़ते हुए दाहिनी ओर, श्वास भरते हुए मध्य में, श्वास छोड़ते हुए हाथों को नीचे ले आए। आ जाएँगे स्थिति में। अब हम यहाँ पर बात करेंगे कि वज्रासन की विधि हमने बता दी है कि किस तरह सांस छोड़ते हुए किस किस तरीके से जाना है और ये स्थिति हमेशा करते समय ध्यान देंगे। यहाँ पर अब कुछ प्रश्न दिए गए हैं, इन प्रश्नों को आपने ध्यान से देखना है। इस, ये सीबीएसई में आ सकते हैं या आए हुए हैं। मोटापे के लिए किन्हीं दो आसनों को लिखते हुए किसी एक आसन की प्रक्रिया व लाभ का वर्णन कीजिए। मोटापे के अन्य आसन हम आगे वाले बीमारियों में चर्चा करेंगे। मोटापे को परिभाषित कर कीजिए। किन्हीं दो आसनों की प्रक्रिया लिखिए जिनके द्वारा इसे कम किया जा सकता है। प्रश्न पूछने का तरीका कुछ भी हो सकता है। अर्धमत्स्येंद्रासन व वज्रासन, अर्धमत्स्येंद्रासन हम आगे करेंगे। मोटापे को कम करने में सहायक होते हैं, सविस्तार से वर्णन कीजिए। तो ये इस प्रकार से प्रश्न हैं और दूसरे प्रकार से भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो धन्यवाद आपका इस वीडियो को देखने के लिए। अगली वीडियो में हम आएँगे उच्च रक्तचाप और डायबिटीज़ को लेके। धन्यवाद।